तुर्णिंग क्या है ये पड़ो नीचे दी गई आवाज को लिखे गई शब्दों में ढूंड कर घेरा बनाओ जैसे कि आपको यह शब्द दे रखे है लाइन के बाहर जो मैंने लिखे है मे ने और मे तो इनको जो सामने जो शब्द दे रखे है उसमें ढूणना है कि मे किसमें लिखा हुआ है मे जैसा क्या आवाज सेम आ रही है में जिसमें अगर किसे में होगा तो आपको उसके उपर सरकल बनाना है देखो अब इसमें कहा लिखा वाले हैं कि सेम आवाज वाले जो है दी गई आवाज को ढूंड कर शब्दा में जो देखना ऐसी आवाज किसमें आ रही है में जैसे तो आपको circle दे देखो इसमें क्या लिखा था पहला पहला जो लिखा हूँ क्या है मेला मेला तो इसमें भी में हैं तो में पर अपने circle बना दे दिख रहा है circle मेला सेकंड देखो क्या लिखा हुआ है रमेश रमेश र में भी मे आ रहा है तो ओनली मे पर सरकल बना दिया गोला बना दिया घीरा दिख रहा है मेजबान ऐसे करके आपको यह करना था फिर देखो बे फिर बे दे रखा है बे कहां कहां पर है वहां पर आपको सरकल देखो पहले लिखावा बेला तो बे पर सरकल बना दिया बेला चेला लिखावा चेला तो हैई ने मैच नहीं कर रहा है सेम आवाज है ने बेला चे बे चे मैच नही है फिर है बेलन बेलन बे और यह बे सेम है ना तो इस बे पर भी सरकल बना देखो फिर है न ने है ने ओके तो ने है तो फिर देखो सबसे पर लिखाओ थग नहीं इस पर भी नहीं बनेगा क्योंकि इस पर तो ने ही नी फिर देखो सैकेंड है ने ता तो ने है ने पर सरकल ब पर सरकल बना दिया तो आपको उस पर सरकल बना दिया समझ मर्यार आपको जो समय आवाज आ जा geben तर्दे रख़ wireless ओब आपको क Jake שה На आरुए बोलने पर तो आपको उस पर सरकल बनाया처럼 अच्छी हंड राइटिंग में काम करना ऐसे ही आपको करना है मिवह पहले ही की लाइन के इधर इस साइड यह लिखने है में बे ने फिर देखो जैसे मैंने लिखे वैसे आपको लिखे सरकल बनाना है ओके आज के लिए इतना ही और आपकी एक की मात्रा कंप्लिट हो गई है कल अपन ऐसे अईनक की मात्रा लेंगे ओके सभी अच्छे से करोगे और याद भी करोगे अच्छे से चैप्टर रिडिंग करोगे इससे आपकी रिडिंग बहुत अच्छी हो जाएगी ओके गुडबाई टेक केर अले स्टूडेंट्स